आज से लगभग 40 साल पहले घुटनों की प्रॉब्लम 99% किसी को नहीं होती थी। दोस्तों, आज हम आपके सामने जोड़ों का दर्द, जो कि ज़्यादातर आजकल फैलता जा रहा है, उसके बारे में एक छोटा सा विवरण रखेंगे। जोड़ों का दर्द वैसे तो कई टाइप का होता है, लेकिन आज के समय में जो कॉमन पाया जा रहा है वो है संधिवात, ऑस्टियोआर्थराइटिस, जिसमें आपने सुना होगा कि डॉक्टर कहता है कि आपका ग्रीस खत्म हो गया। अब ग्रीस खत्म हो गया तो ग्रीस बनना बड़ा मुश्किल है। तो इसका कारण क्या है ग्रीस खत्म होने का? चिकनाई खत्म होने का। ग्रीस का मतलब चिकनाई खत्म होगी, अपने जॉइंट्स की चिकनाई खत्म होगी, जिससे हमारी जो हड्डियां हैं वो आपस में रगड़ खाने लग जाती हैं और वहाँ पे सूजन हो जाती है, जिससे बीच में जो कार्टिलेज होते हैं हड्डियों के बीच में, जो हमारे झटके को एब्जॉर्ब करने का काम करते हैं, हड्डियों को जो सिरे होते हैं उनको बचाने का काम करते हैं, वो घिस जाते हैं। और जब हड्डियाँ बेयर हो जाती हैं, हड्डियाँ ऊपर से नंगी हो जाती हैं, तो ऊपर से फिर वो हड्डियाँ भी घिसने लग जाती हैं और ये एक असाध्य की प्रॉब्लम पैदा हो जाती है मनुष्य को। इसके बाद मनुष्य भिन्न भिन्न प्रकार की दवाइयाँ खाता है और कई बार ऑपरेशन भी कराता है, और उसमें कुछ हद तक उसको कई बार ऑपरेशन के बाद हल्की फुल्की सफलता मिलती है, लेकिन ऑल लाइफ के लिए वो आदमी पीड़ित हो जाता है। ये मैंने देखा है। तो इसका कारण क्या है, मैं आपके सामने एक बात रखना चाहता हूं कि आज से लगभग 40 साल पहले घुटनों की प्रॉब्लम 99% किसी को नहीं होती थी। मैंने तो अपनी आंखों से कभी किसी को देखा नहीं कि किसी को ऐसे घुटनों की प्रॉब्लम कहीं हुई हो। मैंने 100-100 साल के लोग भी देखे, 105 साल, 7 साल, 10 साल तक भी लोग हमने देखे, लेकिन वो आखिरी सांस तक ठीक से चलते थे, ठीक से बैठते थे, अपने पैरों पे बैठ के वो शौच करते थे, खेतों में शौच जाते थे, बाहर शौच जाते थे। पहले घरों में इंग्लिश सीट नहीं होती थी, घरों में टॉयलेट नहीं होते थे। तो ये रीज़न क्या हुआ फिर 30-40 साल में ऐसा क्या हुआ जिससे हमारे जॉइंट्स जो है ना वो ज़्यादातर, और छोटी उम्र में भी लगभग 25-30 साल में की उम्र में भी देखा जा रहा है कि लोगों को जॉइंट्स की प्रॉब्लम आ रही है। तो इसका अगर हम थोड़ा सा पीछे जाएं खाने पीने के पदार्थों पे, तो उसमें एक तो हमारी खेती बाड़ी के अंदर जो यूरिया का ज़्यादा से ज़्यादा प्रयोग बढ़ा, साथ में पेस्टिसाइड्स का भी प्रयोग हुआ, एक तो ये मुख्य कारण है।
यूरिया जब बॉडी के अंदर जाता है तो वो हमारी हड्डियों के अंदर जम जाता है और हमारी हड्डियां जो हमारे जॉइंट्स के बीच के जो कार्टिलेज होते हैं उनमें सूजन हो जाती है, उनमें स्टिफनेस आ जाती है और जब स्टिफनेस आ जाती है तो वो टूटने लग जाते हैं और वो ज़्यादा जल्दी घिस जाते हैं और ये रोग असाध्यता की तरफ चला जाता है। दूसरा कारण क्या रहा कि 80 से गेहूं का जो हमारे खाने के अंदर है, गेहूं का प्रयोग लगभग ज़्यादा होना शुरू हो गया, गेहूं और चावल। तो गेहूं के पहले, उससे पहले गेहूं का खाली प्रयोग नहीं होता था, पहले मोटा अनाज ज़्यादा खाया जाता था, लोग ज्वार, बाजरा, मक्का और इस तरह के अनाज ज़्यादा खाते थे, गेहूं का प्रयोग कम होता था। तो जब से गेहूं का प्रयोग बढ़ा है वो इसका एक कारण बना। तीसरा इसका कारण क्या है कि हम जो आटा पहले छोटी चक्की में हाथ से जो आटा पीस लेते थे, उसमें आटा की जो पौष्टिकता थी, आटे का जो छिलका था वो जलता नहीं था, उसके गुण एज it is उसमें मिलते थे और हमारा शरीर उससे पुष्ट होता होता रहता था और हमें इस तरह के डेफिशिएंसी वाले रोग नहीं होते थे, जिनको आजकल ऑटो इम्यून डिजीज कहा जाता है, ये रोग नहीं होते थे। उसके 80 के बाद जैसे जैसे मॉडर्नाइजेशन हुआ और हमारे घरों में छोटी चक्की आई पहले, और अब तो घरों की चक्की ख़त्म करके बड़ी चक्कियों पे हम आटा पिसवाते हैं या मिल का आटा खाते हैं। और बड़ी जो हमारी चक्कियां हैं उनके अंदर जब आप देखेंगे तो वहाँ बड़ी मोटर लगी होती है, बड़ी चक्की होती है, तो उसकी जो पावर है वो ज़्यादा होती है और उसमें गेहूं जब पिसता है तो इतनी हीट पैदा हो जाती है कि जो गेहूं के छिलके अंदर पौष्टिकता होती है वो जल जाती है, वो ख़त्म हो जाती है बिल्कुल। तो उसी से हमारी हड्डियां मजबूत होती हैं, उसी से हमारे जॉइंट्स जो है ना उनके अंदर श्लेष्मा जिसको हमारा चिकनाई जिसको कहते हैं, ग्रीस कहते हैं, वो बनता है। तो उसकी वजह से ये एक रोग आजकल कॉमनली हमारी जनता के अंदर, हमारे लोगों के अंदर ये पैदा होने लग गया है। तो इसका समाधान क्या है फिर? इसका समाधान अगर हम करें तो इसके भी 2-3 स्टेप्स होंगे। पहला स्टेप्स क्या है कि हमारे किसानों को अवेयर किया जाए और साथ साथ उनको सरकार की तरफ से एक कंपनसेटरी एक अमाउंट दिया जाए, जिससे उनको जो खर्चा आता है और जो उनको थोड़ा बचत हो वो उनको हो जाए, ताकि वो एक संतुष्ट भाव से ऑर्गेनिक खेती कर सके, देसी खाद की या केंचुए वाली खाद की खेती कर सके, जिससे हम यूरिया के प्रभाव से बच जाएंगे और ये रोग नहीं होगा। दूसरा, हम जो आटा पीसते हैं इसके लिए कोई ऐसी व्यवस्था करें कि बड़ी चक्की में ना पीस के छोटी चक्की इसके लिए लाएं और उसमें थोड़ा थोड़ा आटा हम पीसें, तो वो एक इसका प्रावधान हो सकता है। हल्का सा मोटा दरदरा आटा पीसे, बिना छाने उस आटे की रोटी खाएं। तीसरा क्या है कि हम गेहूं के साथ साथ मोटे अनाज का प्रयोग साथ साथ जरूर करें। गेहूं में हम चना, जौ, आपका उड़द और रागी, बाजरा, मक्का, ये सब भिन्न भिन्न प्रकार के जो अनाज हैं इनको पीस के और हल्का सा मोटा पीसें और उसकी रोटी खाएं, और जो इसका छिलका बच जाता है उसको पानी में उबाल के उसका काढ़ा पिएं, तो ये इस चीज़ का समाधान हम कर सकते हैं। तो यही मैं आज के इसमें रखना चाहता था। धन्यवाद।